Tata Power के ऊपर रिसेंटली जब मैंने वीडियो अपलोड किया था तब मुझे पता नहीं था कि टाटा पावर डिविडेंड देने वाला है, पर उससे पहले मैंने आपको कंसोलिडेशन एमएसीडी के प्लस लेवल पे जो टारगेट दिए थे 110 और 125 दिए थे, और टाटा पावर 125 जाके रिटर्न आके एक ही लेवल पे सस्टेन कर रहा है। मुझे नहीं पता, रिसेंटली रियली बोल रहा हूँ, मुझे पता नहीं था टाटा पावर डिविडेंड देने वाला है, और मैं आज चेक कर रहा हूँ तो उसमें डिविडेंड ऑलरेडी दे चुका है। तो सिंपल सी बात यह है, टाटा पावर के अंदर जो डिविडेंड का डेट आ, कल था दोस्तों, उसके हिसाब से जो भी ओवर बाइंग हो हो रही है या हो भी गई है तो उसका रैली टाटा पावर देने की कोशिश कर रहा है। तो उस टाटा पावर ज़्यादा से ज़्यादा अगर यहाँ से भी ऊपर जाने लगा तो आपको सेम टू सेम 125 और 128 लेवल ही देगा। अगर ये जो सस्टेन कर रहा है, पर एमएसीडी में अगर देख रहा हूँ तो ऊपर लेवल पे क्लबिंग है, यानी इसमें दो तरीके की दो मुंह की चाल चल रहा है टाटा पावर लिमिटेड। तो सिंपली सजेस्ट करूंगा, जो मैं टारगेट बता रहा हूँ वो टारगेट देखने को मिले 100% एग्जिट कर जाइए, और जो भी डिविडेंड की रैली देगा ये देगा 2 से 3 दिन, पर 1 से 3 दिन के अंदर फिर से वो डिविडेंड की रैली कट करते हुए रिवर्सल में नीचे गिर जाएगा। तो सिंपल ही सजेशन है, ऑलरेडी 125 टारगेट दे चुका हूँ, अचीव हो चुके हैं। डिविडेंड तो मुझे पता नहीं था, अब ये डिविडेंड की जो ओवर बाइंग हो रही है इसकी भी थोड़ी बहुत रैली होगी, उसके बाद टाटा पावर के अंदर रिवर्सल रिकवरी ही है दोस्तों। जो भी पूछ रहे हैं सोहेल भाई आपने तो बताया 125 टारगेट और हम लोगों को देखने में मिला, पर कुछ ऑफिस के काम पे कुछ मीटिंग के काम पे हम लोगों ने एग्जिट नहीं किया, क्या फिर से टारगेट देखने को मिलेंगी? हाँ दोस्तों आपको देखने को मिलेंगी, होल्ड करके चलिए। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं टाटा पावर। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। टाटा पावर लिमिटेड का यह वन डे का कैंडल चार्ट है, national stock exchange. Previous time जो मैं आपको लेवल्स बता रहा था वो लेवल्स आपके यहाँ पे थे 110, 110, 110, और इधर जो कंसोलिडेशन हो रहा था इस कंसोलिडेशन में एमएसीडी पे प्लस लेवल की जो कंसोलिडेशन हो रही थी इसके हिसाब से मैं आपको जो टारगेट दिया था 125, और स्टॉक बहुत आगे जाके रिवर्सल आया। रिवर्सल इन द सेंस यहाँ पे सस्टेन करने की पूरी कोशिश कर रहा है क्योंकि डिविडेंड भी दे चुका है। अब ये जो डिविडेंड का ओवर बाइंग का रैली है अगर ये देगा तो थोड़ा बहुत ऊपर की देगा, तो मैं सजेस्ट आपको 125 कर रहा था, पर टेक्निकल देखने के बाद मुझे आपको 122 या 121.50 पैसा पे एग्जिट करा रहा हूं दोस्तों, क्योंकि हमारा जो एमएसीडी है ये प्लस लेवल पे जो लूज कैंडल फॉर्म कर रहा है ये नीचे जाके क्लब होगा। जैसे ही ये क्लब होगा आपको रिवर्सल रिकवरी टाटा पावर में 105 वरना तीन रुपये तक रिवर्सल देखने को मिलेगी। यहाँ तक रिवर्सल इसीलिए देखने को मिलेंगी क्योंकि यहाँ पे जो हमारा ब्रेक डाउन के बाद ब्रेक आउट लेवल है, यहाँ पे ब्रेक डाउन लेवल के बाद ब्रेक आउट लेवल जो निकल के आया है ये 105 से और 103 के बीच में निकल के आया है। जो भी टाटा पावर को ऊपर लेवल पे बाई कर रहे हैं यहाँ पे एवरेज कर सकते हैं। और दूसरा हमारा जो एवरेज होगा वो होगा दोस्तों 98 रुपीज़ के पास। तो मैं ओपनली सजेस्ट कर रहा हूँ 98 पे हम लोग बाइंग भी कर सकते हैं, एवरेज भी कर सकते हैं। जो हमारा ब्रेकआउट दिख रहा है उस ब्रेकआउट पे जो ऊपर लेवल पे बाई कर रहे हैं वही लोग इधर एवरेज कर सकते हैं दोस्तों। अब आप बोलोगे सोहेल भाई 105 पे ऊपर वाले क्यों एवरेज करें, 98 पे नीचे वाले क्यों फ्रेश बाई करें? क्योंकि जो ये ब्रेकआउट है अगर ये बाउंस बैक करना चाहता है, अगर आर एस ए 40 भी आके तो आपका बाउंस बैक 105 103 से देखने को मिलेगा। तो आप ऑलरेडी लॉस में रहे होगे तो आपको परेशान करना मेरा भी मतलब नहीं है, इसीलिए बाइंग दे रहा हूँ। पर छोटे लेवल के स्टॉक में अगर परफेक्ट बाइंग करना है वो है 98 दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
18 जून 2021 फ्राइडे टाटा पावर का क्लोजिंग है 121.45 पैसा। ये मैं टारगेट्स निकाल रहा हूँ फॉर 21 जून 2021 मंडे के लिए। मंडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।